कि अगुआ कि अंग इस अगुआ कि अगुआ कि अधिक लेट हो गए हैं काफिक आज कि वाल परदा वीश मेंटी क्लास से पाएगए एक जड़ी से नजाड आते हैं कि अवे वाल फार्म पर तो सब्सक्राइब करते हैं तो सब्सक्राइब करने के लायग मैज़न भूणा था मैंने कामर्फिया मैठड बोला था और कामर्फिया मैठड के बार यह लास्ट रियाक्षिन भोली थी हाई लो फार रियाक्षिन यहों यह तीन कि अधिकार माचे और जबाने की इःट कोमाने लाइब मेचन बोला था है तो अगर मेचन बोलते थी तो में बोले गए थी एक ए इधिल अलकोहल यानि थाल्पी ऐग्स आति में ब्रीचिंग पाउड़र ком्माण понрав act मैं डिसकस किया था एक को मैंने वोला था एक एलफ से दूसरी को मैंने बोला था एक टोन और प्लीचिंघ वोडर सी लेकिन अगर कामर्सियम भूले तो पहला सी आलको यानी ट्राइट इसका हम रड़क्षन करादे और इसका रड़क्षन कैसे कराएं आयर मैं लोहे की छीलन और इसमें इस्ती Ein पास करते और साथ में इसको ही भी करते साथ में इसको विश्क पर दे तो मैंने बोला था एक सियल एक सियल निकल जाएगा और सिय यह यानि प्लॉरोफार बन जाएगा तामसियल आगर सेकर मैसर गोले क्या जो सेंट मैसर पूले तो हमको चार चीजों का मिक्ट्र मिलता था एक मिलता था CS3-CL, दूसरा मिलता था CS2-CL2, तीसरा मिलता था CS3-CL3, और चौथा मिलता था CCL4, इन चारों के मिक्ट्र से कर लेते थे बाहिक्ट सिर्सशन यानि फ्रेक्शनल डिस्पियेशन अगे इस दीक म को क्लोरिये आं यह दो यह दूसरे को का मर्सियों शीर मiken अग्राइब अगे यह जिल्म पाउं सो करते हैं यह जिन्म ना तो इसका सब्लाइब यह की जिन्म आ सकता हो यह अगर हम सिफ त्री यह लेडिंग वाहिल वाला या इसलिए सट अगर्ण मैंने गोला था कि CH-X वाली कंडिशन आ जाए तो इस्ते वी आक्सिडेशन से इस्टर ग्रूप मिल जायाएगा अगली कंडिशन मैंने गोला था कि अगर हम अगर इनमें से कोई कंडिशन है तब भी उनकी आक्सिडेशन से इस्टर ग्रूप मिल जाएगा और ऐसे इसका डिटेल हम जान चुके ही कि किसी इस्टर गूप वाले कंडिशन का या सी आफ्टी मिल्वाट अगर्यशन मेरम उट्यां कि रियकशन कास्टि condiciones कास्टिक या किस्टे मिल ऑς कोर इस और साथ में लेने इस ग्यार या के वोला या या इनुनी यह मिला दिया जाए और साथ में हाइलो दिया जाए तो हमको ऐसी कंदिशन में हाइलो फार्म मिलता है यानि सीच एक्स्क्री मिलता है इस्टल गुप वाला कंपाउंट या इस्टल गुप ना हूँ तो ऐसे गुप लगे हूँ जिनके आक्सिदेशन से इस्टल गुप मिल जाया करता हूँ उनकी रियक्शन अगर हम एक्स या के वैस्ट या बी एक्स का होड़ ट्वाइस और है लोजन से करा दें तब भी उनको हेलो फार्ण मिलता है अगर यहां ग्लोरीन लेगे तो तो सीज्ट ल क्लोरों मिलेगा अगर सो मिलेगा अगर तो इश यह यह तीन मैंने बोला था प्लोरोफार्म बनाने की मैठेट पहला लाइर मैठेट सेकें कामर्षियल और प्रिभियस लेक्ष्ट्र में हम खुब कायदे से हर्लोफार्म को डिस्कस कर चुके हैं कि हम पैसे पहचाने कि कौन सा कंपांड है लुफार्म देगा और कौ आज का टापिक था प्रपाइटी अफ्लोरो फार्म पर आते हैं इसके पहले क्लिकल डिश्क्स कर रहें फिर सिदिकल पहले ने हम क्लोरोफार्म एक चाहला करूंशन समहिएगा अ क्लोरोफार्म पाउड़ेंत करा देखता ऐख हुरति घार स्मस्प्राय। एक कडिक ट्रूरोफार्म की रिह निगस्तन हम से ले किक तो लादि की टेंट करेंगे लियतılох आप्स तो Kalanum लो दो को सिलवर पाुडर से रिक्षण तरेंगे क्या मैंने बोला प्लोरो फार्म के एक मौल यह और एक मौल यह दो मौल सिलवब पाउडर से रिक्षण करेंगे तो यह 6 एजी और यह 6s. Clay मैंने बोला 680 और यह 6s. Clay मिलकर निकल जाएगा सिप्स एटी सियर्ट क्या मैंने बोला क्या निकल जाएगा सिप्स एटी सियर्ट और यह बन जाएगा सियर्ट टिपल बांट सियर्ट यानि एसी टीलीन या इथाइन मिलेगा इसी तीलीन या इसी का सेकेडल में क्या बोला इथाइन मिलेगा पहले एक्शन एक्टम क्लियर होना जाहिए कि क्लोरो फार्म की रियक्शन अगर हम सिल्वण पौलडर यानि चांदी के चूण से करा दे या रजब पौलडर से करा दे तो ऐसी विच्छन में एसी पिलीन या यहां पर क्लोरोफार्म के दो माले क्यों लिये गए तो बहुत इंपार्टन प्यक्साम है तो ऐसे कंडिशन में एकटिव यह इथाइन विले अगर हम सेकंड रेक्शन गोली तो ज्यान देना पिटा सेकेंड रेक्शन अगर फिनार की रेक्शन क्लोरोफार्म और कीस्टिक सोडा या कास्तिक पोटाश्स से करा दिया जाए मैंने बोला फिनार की रियक्शन क्लोरोफार्म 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 क्लो लगाएंगे यहां बोलो त्री सील रहें तो हम थ्री के वैस लगाएंगे यानि क्लोरो फार्म में जितने प्लोरीम है उतने ही हम कास्टिक सोडा या कास्टिक पुटास लेगी ऐसी कंडिशन में क्या होगा त्री एने, त्री सील, त्री एने, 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 में से 2 यानि 4H और 2 O मिलकर 2S2 भी निकल गाएगा तो क्या क्या निकल गया 3NACL निकल गया साथ में क्या निकल गया 2S2 O निकल गया मैंने बोला 3NACL 3NACL निकल गया 3H यहां के 1H यहां का तो अनिकल गया मैंने बोला एक्सेजन बचा एक कार्वन गया और 1 इच आर्थो पोजीशन से निकल गया यह थो मे스타ं आप फंक्सनल क्रूभ के बाद कार्वन को अर्थो फंक्सनल के बाद 2 यह करवन को में अर्थो इस आप प्हु आप संव्क्हां कर दोविएग थान परनी क कि आर्थोपोजीशन से एक एक चतेए एक यहां का एक से यहां का मिलकर कर भी यहां पर भ्यानने नहां और यहां सीये ऑगे अगर हें तो तीन के यहां के तीन से यहां के थी के सिए यह निकलेगा और यहां भी यहां में इसमें कि चारज़ एक्स और दो मिलका टुस्टू और निकल जाएगा एक एक आर्थो का हाइटोजन हटेगा तो बन जाएगा शिर पन जों जहां कहने हपिम से अपोचेंट में धोली जूर्ट हटा है वही पार इस पर सिट जोड़ देंगे यह जो कंपाउंड जरा है इसका दूल कीन कृता घ्रामिना इसका स्ल्साइब कर और मिंद और यानि क्या अगया अगया है जो सपय verschied हाई यह अंपाउंड बना है इसका नाम क्या वोला गया साइल सेर्ड यहाई कि कि इस कंपाउंड का नान क्या बोला इस पोजिशन में क्या बोला होता है उसके बार वाला यह और यह था यह भी आप इसको मेटा बोलेगे और इस पोजिशन को पहला बोलेगे तो आर्थो पोजिशन से एठ हटा है और एठ हट करके सियचो लग गया है ओके तो इस कंपाउंड का नाम बोलेगे सैल्सर्डिहाइट और इसका भी नाम बोलेगे सैल्सर्डिहाइट यह दोनों ही रियक्शन ध्यांदेना और इस रियक्शन को हम बोलेगे रीमा टीमा रियक्शन इस रियक्शन को हम बोलेगे क्लोएकशक्ण को बे मिलता है यह दिलता है रियक्षन कोरो फार्म और तास्टिक सोड़ा भी पोटास्टिक इक तो सेलसर डियाइड दिलता है या फिनाल की रियक्शन क्लोरोफार्मोर कास्टिक कोटास से कराई जाएड तब भी संसर डियाइड रीम टीमन का एक और एक जाम्पर देखना अगर देखने हम फिनाल की रियक्शन CFCL 3 की देगा CCL 4 लेदी मैंने का फिनाल की रेक्षन CFCL 3 की देगा CCL 4 से करादी अब यहां मैं बेगा 3 CL तो 3 ने वेच चार ने वेच ने वेच चार ने वेच लेगी 3 CL की तो 3 के OSC आ यहां 4 CLC आ तो 4 के OSC की गहां देना बिता अब होगा गया 4 A ने यहां के 4 C L यहां के 4 H यहां है देखो 4 H यहां के और 2 वे यहां के 4 A ने 4 C L मिलकर 4 A C L नेकल गया चार एच और इसने के दो निलकर तू एस्टू निकल गया तो आप सीजन यहां दो अभी बचे यहां यह तार्वन भी बचा तो हमने बोला है कि फोर एने सीजन निकल गया साथ में टू एस्टू वही निकल गया का निकल गया तो आप सीजन मचे एक कारबन बचा और एक आर्थो का हाट मोजन हटेगा और तो देखों विटा सी और दो ओ एक एक आर्थो का मिलकर बनगे या सी डबल ओएक्स क्या विट पर छाट यहां पर में लगा था और यहां आर्थो वाली पोजीशन सब्सक्राइब करें तो चार के यहां के फूर के सिया निकलेगा और दो यहां के और चार इस नहां के उसी तरह सिमिलर निकलेगा दो आख सीजन बचे एक पारवन बचा एक आठो वाला बोलो क्या हो जाएगा हाइड्रोजन सम्मिला करके यहां भी सिद्वल ओएच आएगा तो यहां जुड़ा है और यहां जुड़ जाएगा सी डवलो एच जब सीचो लगा था तो सैंसर डिहाइट बोला था मैंने कहा ज इसी तरह को न लगतर के शिडवल वेच लग गया तो इसनों सैंसर इक एसिड बोलेंगी कि यह बेटीन और कि यह बिएक्जाम तक रहे किसका रीमर टीमिन का ही यह भी रियसान इसां डिमर टीमन गहीं चांपल है यह भी फिरीमर्टी मंके जांपल है तो यह रियाक्सां प सब्सक्राइब दोसरी ऐसे आसका फिनाल से सशली कैसे बनाऊंगी या फिनाल से से तीसरा वता है क्या होता है जब फिनाल की रियाक्शन प्रसार्स तोरा सितार आती या फिनाल की रियाक्शन प्रस्टीक नौटास सिक्राफी या मुझतार या फिनाल की रियक्शन कार्बन ट्रक्राइड और क्लास्टिक सुड़ा से कराते ही तो यह सारे जागबल किसके हैं रीमाट पीमेंगी कि कापी कर लें कि आज काफी लेट से रुख पाया है चुकि अलेविन की क्लास अब लेट ओवर हुई ताइल भी नहीं है लेकिन एक सूचना आपको देदें आज से फ्रिजिस का रिवलाव कुसर का पीरियड था उसके दिखापर नवनीज सर पढ़ाएंगे विए इसके जश्क बात नवनीज सर पीजिग लगी को कि मैंने क्या भोला इसके ज़श्ट बात नवनीज सर प्लास होगी आज केवल बीच मिनटट लाश ओप आई है इसलिए प्लूरोफार्म की कर्मिकल प्रापी सुम् डिस्कश नहीं कर पाये हैं यह बंदा यह यह या फिनाल की लोफार्म और आपको इसी तरी किसे फिनाल की अगर अगर हम जलेगा और आप दूले को लेने तब तो मोलते ही और इस नशा कूण है और अच्छा एक और बात शुर्ष में ही के फिनाल हिएसे बन रहा है तो इस तो सीनिय अ है ओएस ग्रूल इवार चुनियर कर mayने मैश्थीम से देंग जो सीनियर होता है और उसके बाद लागुम तक और गण है यहां है जो या सिवे गला नेधे यह मेशिव्यास से धुनी यह यहां ने पहिए जो सिग्याव आप कर थो कले आ FOR हाइड आखिट्रिया इसको भी आप हाइड थाउट्रक पिर पाइड इसका नाम का 힘 आच राक सीज्डी में टो एलिक यह इसका नाहिए तेश्ट तो अगर नाम बोलें संसरी केसित का सिंद नेम क्या बोला ओ हाइड्राक्सी यानि आर्थो हाइड्राक्सी और आगे क्या बोलेंगे बेंजोई केसित बेंजोई केसित इस तो इस इने बोलें तो क्या बोलेंगे आर्थो हाइट्राक्सी तो यहां पर जो है थो एसनेर इसको आर्थो बोला गया तो यहाद रखना रहे आपको यहाँ पर जो है इसने इसको आठो बोला लेगा यह जो सीनियर कार्बन होगा जो सीनियर को उसके कार्बन के बाद वाला कार्बन को माथ भूले तो यहां आठो पर हाइड्रासी बोला जाएगा तापी कर ले तो भाइड़त?